स्वागत है आपका civil serviceपुर यूट्यूब चैनल में। सो गाइस, आज का हमारा टॉपिक है कि दो हज़ार बाईस में, 2022 में दो सौ तिरसठ मिलियन लोग गरीबी रेखा में चले जाएंगे। ये OXFAM report है, ठीक है, OXFAM report है, ठीक है। ऑक्सफोर्ड और ऑक्सफैम में कंफ्यूज मत होना, ये OXFAM report है, ठीक है, OXFAM report. सो देख लेते हैं। ऑक्सफैम की एक नई रिपोर्ट के मुताबिक 2022 में सवा अरब से ज़्यादा लोग गरीबी में चले जाएंगे। ओके, इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि दुनिया भर में वित्तीय संकट के रूप संकट, रूस यूक्रेन संकट और कोविड नाइन्टीन संबंधित आर्थिक संकट के कारण कीमतों में वृद्धि से वृद्धि हो सकती है, ठीक है। मुख्य कारण क्या है? दो हज़ार सॉरी कोविड नाइन्टीन के साथ रूस यूक्रेन संकट दुनिया भर में अमीर और गरीब के बीच खाई को और चौड़ा करेगा, ठीक है। महामारी की, देखिए यहाँ पर रूस यूक्रेन के बार बार कन्फ्लिक्ट को, ठीक है, ये जो कन्फ्लिक्ट चल रहा है, ठीक है, ये जो कन्फ्लिक्ट चल रहा है, इस कन्फ्लिक्ट को बार बार नोटिफाई हर जगह किया जा रहा है। तो ऐसा नहीं कि रूस और यूक्रेन के कन्फ्लिक्ट को पूछेगा, ठीक है। रूस कहाँ पर है, किस तटवर्ती क्षेत्र पर है, यूक्रेन कहाँ पे है, किस तटवर्ती क्षेत्र पे है, इनके बीच में संबंध क्या है, या इनका कुछ फ्यूचर पूछे, इनके बीच के कुछ ट्रीटी पूछे, ठीक है, या यहाँ से जुड़ा यूएसएसआर से बातें पूछे, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को थोड़ा सा माइंड अप करना, क्योंकि इनसे जुड़ी हुई बातों को पूछेगा, इनके लड़ाई झगड़ों को नहीं पूछेगा। तो इनसे जुड़ी हुई बातों को, इतिहास को, कल्चर को पूछ सकता है, तो प्लीज़ आप ये माइंड करना, ठीक है ना। पॉइंट देखते हैं। महामारी की शुरुआत के बाद से दुनिया भर में लगभग 3.3 बिलियन लोग गरीबी रेखा के नीचे रह रहे हैं, जबकि 26 घंटे में एक नया व्यक्ति अरबपति बन रहा है। देखिए ये लाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ आप इसको माइंड करना और कोट करना जब भी आप आंसर राइटिंग करना, तो ये याद रखना कि जो ऑक्सफैम का रिपोर्ट आया है 2022 का, उसमें ये बातें कही गई है कि महामारी की शुरुआत के बाद दुनिया भर में लगभग 3.2 बिलियन लोग गरीबी रेखा से नीचे रह रहे हैं, जबकि 26 घंटे में एक नया व्यक्ति अरबपति बन रहा है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, OXFAM report के अनुसार विश्व बैंक के अनुमानों के साथ साथ विश्व बैंक और सेंटर फॉर ग्लोबल डेवलपमेंट द्वारा किए गए पहल में पहल के शोध पर आधारित है। ओके, यह रिपोर्ट अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक की बसंत बैठकों के तहत जारी की गई है। ओके, रिपोर्ट की विशेषताएं क्या है? 2022 में कोविड नाइन्टीन खाद्य कीमतों में वृद्धि, असमानता, दो सौ तिरसठ मिलियन से अधिक लोगों को अत्यधिक गरीबी में धकेल सकती है। इसका परिणाम यह होगा कि दुनिया भर में कुल छः सॉरी आठ सौ साठ मिलियन लोग प्रतिदिन वन पॉइंट नाइन ज़ीरो अमेरिकी डॉलर के नीचे अपना गुजारा करेंगे। इससे गरीबी के खिलाफ लड़ाई में दशकों की प्रगति को उलटकर असाधारण नुकसान होगा। महामारी के कारण लोगों ने अपनी नौकरी और बचत खो दी है, जबकि खाद्य कीमतों में 2011 के संकट की तुलना में अधिक वृद्धि हुई है। सो ये पॉइंट प्लीज़ याद रखना, ये रिलेट करके पूछ सकता है और आपकी जानकारी भी होनी चाहिए कि जो 2011 की भुखमरी थी वो परिदृश्य आज के समय में दिखा रहा है ये रूस, यूक्रेन और कोविड नाइन्टीन की जो चीज़ें चल रही हैं। ठीक है, इसकी तुलना में अरबपति काफ़ी ज़्यादा कमाई कर रहे हैं क्योंकि वे मुनाफे को बढ़ाने के लिए मुद्रास्फीति के माहौल का फ़ायदा उठा रहे हैं। ठीक है, दुनिया भर में तेल कंपनियां भारी मुनाफा कमा रही हैं। ओके, दुनिया के 10 सबसे अमीर लोगों का नेटवर्थ। इस रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के 10 सबसे अमीर लोगों ने महामारी के दौरान अपनी आय को दुगना कर लिया है। साथ ही इस अवधि के दौरान 2744 छोटे अरबपति ने पिछले 14 वर्षों की तुलना में अपनी नेटवर्थ को अभूतपूर्व वृद्धि की है। ठीक है, गरीबी में असमानता, असमान वृद्धि। गरीबी में यह वृद्धि दुनिया भर में असमान रूप से फैल रही है। उप सहारा अफ्रीकी देशों में उपभोक्ता खर्च का 40% खाद्य लागत पर खर्च किया जाता है, जबकि उन्नत अर्थव्यवस्था में यह आंकड़ा आधा है। विकासशील ऐसे राष्ट्र ऋण स्तर देख रहे हैं जो अब तक नहीं देखे थे। दुनिया के सबसे गरीब देशों को कर चुकाने के लिए तिरालीस अरब डॉलर की ज़रूरत है। ओके, देखिए ये इम्पोर्टेंट नहीं है, बस आपकी जानकारी के लिए काफ़ी ज़रूरी था। ठीक है, जो कि मैंने बताना चाहा। आप ये मत सुना कि यहाँ पे अननेसेसरी चीज़ें हैं, ये आपके अवेयरनेस के लिए काफ़ी ज़रूरी है। ठीक है, सुझाए गई योजनाएं, आर्थिक बचाव योजनाओं को सुझाव दिया गया है। गरीबी गरीब देशों में उन्हें मुद्रास्फीति से बचाने के लिए नगद हस्तांतरण और मुख्य भोजन पर मूल्य वर्धित करों में कटौती की जानी चाहिए। साथ ही निम्न और निम्न मध्यम आय के दायरे में आने वाले देशों के लिए विश्व बैंक को वर्ष 2022 और 2023 के लिए ऋण भुगतान को रद्द कर देना चाहिए। साथ ही अमीरों पर कराधान लागू किया जाना चाहिए। देखिए ये कह रहा है कि जो लूज पॉइंट हैं समाज के, उन पे कहीं ना कहीं आप थोड़ा सा थोड़ा सा अपने जो मनोभाव है उस पर थोड़ा सा लिबरल हो जाइए, और जो समाज की मजबूत श्रेणियां हैं उन पे थोड़ा स्ट्रिक्ट हो जाइए ताकि चीज़ों को मेजरमेंट किया जा सके। अब ये बताइए कि इस समय भैया ऐसी स्थिति चल रही है कि खाने को अन्न नहीं है, ठीक है, और कहाँ से वो कर चुकाएगा। तो ये बातें यहाँ पे कही जा रही हैं। ओके, सो ये आपकी जानकारी के लिए बहुत ज़रूरी है। ऑक्सफैम का रिपोर्ट ये काफ़ी आप देखना और क्या है कैसे है, सो प्लीज़ ये ऑक्सफोर्ड और ऑक्सफैम में कंफ्यूज मत होना, ठीक है। So thank you so much. अगर आपको ये सेशंस अच्छा लगा तो प्लीज़ आप नोट्स बनाना ऑडिबल फॉर्म में सुनिए। अगर आपको लगा कि रिलेवेंट नहीं है तो प्लीज़ आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। Thank you so much for watching.